हेलो दोस्तों, मैं Dr. Mirza Waqar Beg, आपका paediatrician, Indian Academy of Paediatrics, Lucknow Academy of Paediatrics, Dr. Beg Child Care and Mahodaya Society की तरफ से आप सबको 15 अगस्त की बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं। ये चौहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस हम सबको बहुत बहुत मुबारक हो। दोस्तों, आज के इस अवसर पर जो मैं मैसेज देना चाह रहा हूँ पूरे अपने हिंदुस्तानी और पूरे विश्व को कि इंडिया में हम लोगों को maternal and child health improve करने के लिए आज हम लोगों को निश्चय करना चाहिए, दृढ़ निश्चय करना चाहिए। गवर्नमेंट्स ने बहुत से प्रोग्राम चलाए हुए हैं मैटरनल एंड चाइल्ड हेल्थ के ऊपर, बट उसका कहीं ना कहीं उपयोग इतना हो नहीं पा रहा है। तो आज सिर्फ मैं आपसे पांच पॉइंट्स डिस्कस करना चाहूँगा, बहुत शॉर्ट में अपना वीडियो। मेरा मैसेज ये है कि मैटरनल एंड चाइल्ड हेल्थ को इम्प्रूव करने से हमारी जो मदर्स की जो हेल्थ है वो इम्प्रूव होगी और वो एक बच्चा जब स्वस्थ जन्म लेगा तो हमारा एक देश का भविष्य अच्छा होगा। तो इसकी शुरुआत होती है गर्भ से। गर्भ में रेगुलर एएनसी चेकअप कराएं, नंबर वन। नंबर टू, संस्थागत डिलीवरी यानी कि इंस्टीट्यूशनल डिलीवरीज़ को प्रमोट करें, होम डिलीवरीज़ को डिस्करेज करें। नंबर तीन, एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग। जैसे ही बच्चा पैदा होता है तुरंत उसको छाती से लगाएं, उसको कोलेस्ट्रम वाला जो काला पीला दूध, गाढ़ा दूध होता है वो पिलाएं और छः महीने तक एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग और उसके बाद उसको सेमी सॉलिड शुरू करें और दो साल तक ब्रेस्ट फीडिंग कंटिन्यू करें। इसके अलावा जो आता है टीकाकरण, इम्यूनाइजेशन। सारे सरकारी अस्पतालों में टीकाकरण मुफ्त लगता है। मेरी यही रिक्वेस्ट है कि अपने बच्चों को जो जानलेवा बीमारियां हैं, टीबी है, निमोनिया है, डायरिया है, डीपीटी, काली खांसी, टेटनस, इन सब से अपने बच्चों का टीकाकरण कराएं और इसके बाद डायरिया को प्रिवेंट करें। डायरिया को कैसे प्रिवेंट करेंगे? साफ़ पानी पीने से और ओआरएस का इस्तेमाल करने से जो डायरिया से होने वाली डेथ्स हैं उसको हम लोग बचा सकते हैं। तो दोस्तों, इन पांच पॉइंट्स को याद रखिए ताकि हमारे बच्चे जो सबसे ज़्यादा जो हमारी जो मॉर्टेलिटी है, जो अंडर फाइव के जो बच्चों की जो मृत्यु होती है वो डायरिया और निमोनिया के कारण होती है। इन्फेंट मॉर्टेलिटी जो हमारी ज़्यादा है वो इम्प्रॉपर, जिसे आप कहिए रेगुलर एएनसीज चेकअप ना होने की वजह से, संस्थागत डिलीवरीज ना होने की वजह से होती हैं। तो ये मेरा मैसेज पूरे दुनिया को, पूरे देश को ये है कि हम लोग इन पांच पॉइंट्स पे अगर तवज्जो दें तो हमारे देश की इन्फेंट मॉर्टेलिटी, अंडर फाइव मॉर्टेलिटी कम हो सकती है और हमारे देश का भविष्य बहुत उज्जवल हो सकता है। Thank you very much, bye bye, take care, जय हिंद।